कल देर रात को आपको पता है हरियाणा ग्रुप डी की आंसर की आ चुकी है। अगर नहीं पता है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, जाकर आप अपनी आंसर की चेक कर सकते हैं। और आपके ईमेल आईडी पर जो एनटीए ने आपकी OMR sheet की कॉपी है वो भी जो है भेज दी है, ठीक है। वो भी अपना ईमेल आप चेक कर लेना जो आपने फार्म में दिया था। अब बात करें अगर कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आपको लगता है कि ठीक था, लेकिन जो एनटीए ने आंसर की जो दी है वो उसमें गलत आंसर उन्होंने बताया है, तो उस पर आप Objection दर्ज करवा सकते हैं, आपत्ति अपनी दर्ज करवा सकते हैं। लेकिन कैसे और उसका प्रोसेस क्या रहेगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, पूरा प्रोसेस आपको दिखाने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल पांचाल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Drrago Study. तो चैनल को भी जो है आप सब्सक्राइब कर लेना, घंटे निशान को दबा देना और ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर इसको लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। तो देखिए जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो उस लिंक पर जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो ये इंटरफेस आएगा, तो यहाँ पे आपने क्या करना, देखिए कि इसमें आपने जो है रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर जो अपना एप्लीकेशन नंबर है वो आपने इस बॉक्स में भरना है। फिर अपनी डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे डेट, ये मंथ और ईयर, ठीक है। फिर ये सिक्योरिटी कैप्चा जो आप यहाँ पे ये देख सकते हैं अलग अलग आएगा हर बार, तो ये आपने इस बॉक्स में जो है भर देना है और फिर आपने कर लेना है ये साइन इन, ठीक है। तो यहाँ पे साइन इन जब आप कर लेंगे तो उसके बाद जो इंटरफेस आपके सामने आएगा वो आपको अभी दिखा देता हूँ, जो आपके सामने आएगा स्क्रीन पे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, एक तो नीचे दिया गया है क्लिक टू व्यू OMR, तो आपकी OMR sheet जो थी उसकी कॉपी यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और फिर देखिए जो आपकी आंसर की है वो यहाँ पे दिखाई गई है, ऊपर वाला जो बॉक्स है पहले नंबर पे ये वाला, ठीक है। इसमें आपके ऑब्जेक्ट जो आंसर की है वो है, तो इस पर आपने क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे आएंगे, इस तरह का जो इंटरफेस है वो आपको दिखेगा। तो इसमें है क्या, देखिए एक तो ये यहाँ पे दिया गया है क्वेश्चन आईडी, यानी कि पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, ये वो है जो आपका क्वेश्चन पेपर था, ठीक है। स्पेशली आपके कोड का जो क्वेश्चन पेपर था उसमें कौन सा क्वेश्चन जो आपका था, ठीक है। तो आपके पास क्वेश्चन पेपर भी आपका होगा, तो आपने उसमें क्वेश्चन देख लेना कि कौन से कौन से पे आपने Objection दर्ज करवाने की सोच रहे हैं, पहले एक बार इनको मिला लेना। तो ये करेक्ट ऑप्शन इन्होंने बताया, यानी एनटीए के अनुसार जो इनका सही उत्तर है ये है। जैसे कि ये देखिए पहला जो उत्तर है, जो क्वेश्चन है पहला, तो उसका जो आंसर माना है ए, यानी एक, ये माना है एनटीए ने, ठीक है। अगर आपको लगता है कि नहीं इसका तो उत्तर जो है एक नहीं तीन था मेरे क्वेश्चन पेपर के हिसाब से, तो आपने क्या करना है, ये यहाँ पे जो बॉक्स दिए गए देखिए यहाँ पे मैं इसको जूम करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए इन्होंने एक माना है, आपको लगता है तीन है मान लीजिए, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे। तो ये जो बॉक्स यहाँ पे आपको दिख रहा है एक दो तीन चार इस तरह से, ठीक है। तो आपने जो तीन नंबर बॉक्स है इसको क्लिक कर देना है, ठीक है, टिक मार्क कर देना है इसको। देखिए मैंने जैसे इसको टिक मार्क कर दिया है। फिर मान लीजिए इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, ठीक है, कोई भी रैंडम क्वेश्चन मान लेते हैं, ये जैसे सातवां नंबर का क्वेश्चन, ठीक है, इनका इस, इन्होंने उत्तर माना है चार, तो आपको लगता है कि इसका नहीं, उसका जो आंसर है असली में एक है आपके हिसाब से, ठीक है। तो फिर आपने क्या करना, इसको टिक कर देना है, या जैसे मैंने टिक कर दिया, ठीक है। मान लीजिए दो ही क्वेश्चन थे आपके जिस पे आपने Objection दर्ज करवाना था, तो इसके बाद जब आप नीचे आते जाएंगे तो फिर आपको यहाँ पे दिखेगा, देखिए नीचे जाते जाएंगे जब एंड में सेव योर क्लेम्स, ये यहाँ पे दिया गया सेव योर क्लेम्स, इस पर आपने क्लिक करना है, ठीक है। मान लीजिए दो ही क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा अगर आपको बाद में भी कोई और क्वेश्चन ऐसा लगता है कि हाँ इस पर भी Objection दर्ज करवाया जा सकता था, फिर बाद में नहीं होगा, तो अच्छे से एक बार ही अपने सारे क्वेश्चन चेक कर लेना किस किस में आपको डाउट है, इस पर Objection दर्ज करवाना है, ठीक है। तो एक बार में ही होगा, बार बार नहीं होगा कि आप एक बार सबमिट करवा दें दोबारा फिर ऑप्शन मिलेगा, नहीं ऐसा नहीं होगा। तो एक बार में ही करने हैं सारे, सभी टिक करते चलना आपने जिस पे भी ऑप्शन Objection दर्ज करना है। तो ठीक है, अब ये आ गया। तो अब इसमें जब नीचे जाएंगे तो फिर आपको ये दिखाई देगा कि हाँ आपने किन किन क्वेश्चन पे आपने Objection दर्ज करवाया है। तो ये दिखाई देगा, ये देखिए, ये मैंने दो क्वेश्चन पे टिक मार्क करा था, तो इन्होंने माना एक और चार, मैंने इनका उत्तर माना तीन और एक, ठीक है। तो अब इसका जो सपोर्टेड डॉक्यूमेंट मांगा है इन्होंने, यानी कि आप किस बेस पे कह रहे हैं, किस बुक के हिसाब से, तो आपको अगर कोई ऐसी एनसीईआरटी की बुक मिलती है या कोई और बुक मिलती है या फिर आपको जो है विकीपीडिया, वहाँ पे से भी आप स्क्रीनशॉट लेके इसको अपलोड कर सकते हैं। वो मानेंगे नहीं मानेंगे वो एक अलग चीज़ है, लेकिन एनसीईआरटी की अगर कोई बुक से आपको क्वेश्चन मिलता है ऐसा, तो जिसके सपोर्ट में आप उसको लिख सकते हैं, तो उसका आपने फ़ोटो खींचना है और उन सभी क्वेश्चंस की जो है आपने जो प्रूफ है आपके, उनके एक पीडीएफ की फ़ाइल बना लेनी है और पीडीएफ की फ़ाइल को आपने जो है इसमें अपलोड आके कर देना है, ठीक है। तो फिर यहाँ पे दिखाई देगा आपको save your claims and pay fees, तो यहाँ पे आपने फिर क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो save your claims and pay fees, इस पर आप क्लिक करेंगे तो फिर आपकी जो पेमेंट है यहाँ पे देखिए, मैंने जैसे दो क्वेश्चन पे लिखा था कि हाँ दो पे मैं क्लेम कर रहा हूँ, तो यहाँ पे दिखा रहा है कि दो सौ रुपये आपने पेमेंट करनी है। तो यानी हर एक क्वेश्चन पे आपको सौ रुपये की फ़ीस देनी पड़ेगी, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये इस तरह से आप अपने Objection जो है दर्ज करवा सकेंगे। तो ये थी अपडेट जो आपके साथ शेयर करनी थी कि किस तरह से आपने Objection दर्ज करवाना है। तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे रखा है, जाके अपना Objection आप दर्ज करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये अगर आप वीडियो आपको पसंद आई है तो जरूर वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा लेना।